नमस्कार सभी को, मैं chetna kalra. तो 2023 की भविष्यवाणी के आधार पर हम अंतिम राशि मीन pisces पर पहुँच गए हैं। आपके वर्ष की शुरुआत में कुछ ऐसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है जिससे आप थोड़ा सा उत्तेजित या अनबैलेंस्ड महसूस कर सकते हैं अपने आप को। लेकिन जब साल की दूसरी तिमाही आएगी तो सब चीज़ें बेटर होंगी, चीज़ें अच्छी अच्छी लगने लगेंगी आपको। हालाँकि ये हो सकता है कि आप खुद को खोया हुआ महसूस करें, लेकिन आप इस दौरान अपने उद्देश्य से ना भटकें, अपनी आकांक्षाओं को सुनिश्चित कर लें, अपने सपनों पर काम करना ना छोड़ें। अगर आप नहीं भी चाहते फिर भी आपको सपनों पर काम करना बहुत ही आवश्यक है। सितंबर के बाद आपके करियर में बहुत सारी नई योजनाएँ आएँगी, कुछ लक्ष्य निर्धारित होंगे, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आएँगी, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ आएँगी, जिसमें आप अगर शामिल होंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और यदि आप किसी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से जूझ रहे हैं तो आफ्टर सितंबर वो सब काफ़ी हद तक सुधार में आ जाएँगी। अपने आप को उत्तेजित ना करें, स्थितियों पर काबू करने पाने की कोशिश करें, अपने सपनों को ना भूलें, उन पे काम करते रहें, तो यह साल आपके लिए अच्छा हो जाएगा अंत तक। वीडियो के अंत में कुछ उपाय दिए जा रहे हैं जिन्हें करेंगे तो बहुत लाभ होगा, तो देखिए उपाय और लाभ उठाइए। तो मीन राशि वालों के लिए, pisces के लिए यह वर्ष आपको क्या उपाय करने हैं यह आप आगे वीडियो में सुने और ध्यानपूर्वक उपाय करें। एक तो सबसे पहले आपको माता-पिता का सम्मान करना है, उनकी सेवा करें, उनका सम्मान करें, उनकी आवश्यकताओं का ध्यान रखें, दान पुण्य करते रहें, ज़रूरतमंदों को खाना खिलाते रहें। गुरुओं की निरंतर सेवा से आपके जीवन में जो भी जटिल से जटिल समस्याएँ आ रही होंगी उससे आप बहुत ही आसानी से निकल जाएँगे। तो गुरुओं की सेवा करें, दान पुण्य करें, ज़रूरतमंदों को खाना खिलाएँ और माता-पिता की सेवा करें, सम्मान करें। तो ये सब Remedy मीन राशि वाले कीजिए और फ़ायदा उठाइए, अपनी मुश्किलों को आसान कीजिए। All the best, God bless you, thank you.